हेलो वच्चर नमश्कर मैं ड्राम इंस्ट्रक्टर मुकिश कुमार आज की क्लास में आपका तैदिल से स्वागत करता हूँ आज का हमारा टॉपिक है आई कॉंटेक्ट आई कॉंटेक्ट एक कलाकार के लिए कितना जरूरी है उसके बारे में आज आपके साथ कुछ चर्चा करने बाला हूँ आई कॉंटेक्ट अगर हमारी आई कॉंटेक्ट प्रॉपर तरीके से हमारे को आटिस के साथ नहीं हो पाता तो उसका रिजन ये होता है कि हमारे अंदर कहिंगे एक आत्म बिश्वास की कमी नजर आती है जब भी हम काम करते हैं हमारी आइस हमारी आँखें ये दर्शा आती है कि आप क्या सोच रहे हैं आपके अंदर डर है या आप धबरा रहे हैं या सामने वाले से आप नजरे मिलाने से आप जी चुरा रहे हैं वो चीज़े कहिंगे यहां पर नजर आती है अगर आप पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट हैं तो आप प्रॉपर तरीके से सामने वाले के साथ में आई कांटेक्ट करने में बिल्कुल नहीं डरेंगे जब भी आप काम करें सामने वालों की आँखों में आँखे डाल कर आप बात करें लेकि डिपेंड करता है कि सामने वाले का जो करेक्टर किस प्रकार का है उसी के हिसाब से आपके आई कॉंटेक्ट होने बहुत जरूरी है तो मैं बता देता हूँ कि सबसे पहली बात कि आपको आई कॉंटेक्ट प्रॉपर तरीके से अपने आँखों को मजबूत करने के लिए ये अपने अंदर एक आत्म विश्वास पैदा करने के लिए सबसे बड़ी अच्छे एक्सक्साइज है कि आप शीशे के सामने यानि मिरर के सामने आप लगातार पांच से दस मिनट लगातार आप देखते रहें आपकी आँखों में लगातार आउस्वाए तो आने दें और प्रवपर तरीके से आपको लगातार अपने आँखों को अपने शीशे के सामने आपको देखते रहना है ताकि आपकी आँखों के अंदर और आपके दिमाग में वो एक आत्म बिश्वास पैदा हो जाएगा कि जब भी आप काम करेंगे कि सामने बाले की आँखों से आप नजरे नहीं चुराएंगे तो इस एक्सरसाइज को आप निरंतर करते रहें ये नहीं कि आज हमने काम करें आज करें और उसके बाद में हम छोड़ दें ऐसा नहीं प्रॉपर तरीके से आप अपनी आँखों पे काम करते रहें ताकि आपका आत्म बिश्वास बना रहें और जब भी आप काम करें तो आपका आई कौंटेक्ट प्रापर तरीके से हो सके आई कॉंटेक्ट आपका सबसे बड़ा संप्रिशन होता है तो बच्चो आज की क्लास में आपके लिए इतना ही घर पे रें सुरक्षित रहें और घर पे रेके काम करते हैं जै हिन जै भर्द नमस्कार